ram कम है और आपका जो सिस्टम है वो बहुत स्लो रन हो रहा है, आपका विंडोज़ क्रैश हो रहा है, यानी कि अगर आप कौन सा एप्लीकेशन रन करते हो तो आपका जो विंडोज़ उसे बहुत देर लेता है लोड होने, यानी कि इसका मेन पॉइंट आता है आपके सिस्टम में ram कम है। जी हाँ, अगर आपके सिस्टम में ram कम होगी और तो आपके जो विंडोज है वो क्रैश होगा, आपका जो कौन सा भी एप्लीकेशन की बात की जाए तो बहुत स्लो स्लो लोड होगा और स्लो बहुत स्लो ओपन होगा। तो अगर आप ram बढ़ाना चाहते हैं आपके सीपीयू में और आप बिना मनी वेस्ट करें आप अपनी सीपीयू की ram बढ़ाना चाहते हो तो, तो दोस्तों मैं आपके लिए एक बेस्ट ट्रिक लेके आ गया हूँ। तो जो ट्रिक की बात करूँ तो ट्रिक है हमारा एक नॉर्मल सा पेन ड्राइव। सो आप इस पेन ड्राइव का इस्तेमाल करके इस पेन ड्राइव को आप सीधा ram बना सकते हो और यूज कर सकते हो एज अ ram और बढ़ा सकते हो अपने सिस्टम की स्पीड। तो मैं बात करूँ इस पेन ड्राइव की, तो ये जो सिस्टम, ये जो पेन ड्राइव है एट जी बी की है और ये जो स्पीड, स्पीड देखने को मिल जाती है हमें ट्वेंटी एम बी पी एस के अंदर इसकी स्पीड देखने को मिल जाती है, जो कि अच्छी बात है। अगर आपके पास कौन सा भी पेन ड्राइव हो, अच्छे क्वालिटी का हो, तो आप उसे ram बना सकते हो ये सारे वीडियो के स्टेप्स फॉलो कर कर। तो सबसे पहले बात करो, अगर आप इसको ram बनाते होते हो, ram बना लेते हो तो क्या सबसे पहले आपको इश्यू देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले इश्यू मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले आपको मेन पॉइंट ध्यान में रखते हुए क्या करना है कि अगर आप अपने सिस्टम पर कौन सा हेवी एप्लीकेशन रन करना है, अगर आपको वीडियो एडिटिंग करना है, अगर आपको गेमिंग करना है, अगर आपको लाइव स्ट्रीमिंग या कौन सी भी वीडियो रिकॉर्डिंग करनी है, उसी वक्त आपको बस ये ट्रिक इस्तेमाल करनी है। ऐसा नहीं कि अगर आप ये पेन ड्राइव कनेक्ट करो और अपने सिस्टम पर आप कनेक्ट करके रखो पेन ड्राइव को और यूज करो एज अ ram, तो प्लीज ऐसे मत कीजिए, क्योंकि क्या होगा कि अगर आप इसको यूज करोगे, लगा के रखोगे अपने सिस्टम में और आपका जो सिस्टम है, तो इसलिए जब भी आप हेवी टास्क करो, हेवी वर्क करो अपने सिस्टम पे, तो तभी आप इसको ram बनाओ, अपने सिस्टम से कनेक्ट करो। तो अगर आप बनाना चाहते हो तो जल्दी से चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो Hello Guys, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं tech boy 87 channel. So without getting further let's start the video. तो गाइस, तो सबसे पहले हम कनेक्ट कर लेंगे हमारे कंप्यूटर के साथ हमारे पेन ड्राइव को। अगर आपके पास कौन सा भी पेन ड्राइव या कौन सी भी कंपनी का पेन ड्राइव हो, या चाहे वो कित, कितना भी हो, एट जी बी हो या सिक्सटी फोर जी बी हो, काम आपका चल जाएगा। तो सबसे पहले आपको पेन ड्राइव कनेक्ट कर लेना है अपने सिस्टम के साथ।
तो, तो ये है मेरा पेन ड्राइव, तो चलिए उसे कनेक्ट कर लेते हैं अपने सिस्टम के साथ। सो या ये कनेक्ट करने के बाद आपको अपने डेस्कटॉप पर जाना है।
तो सिस्टम के साथ पेन ड्राइव कनेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले राइट रिफ्रेश मार लेंगे हमारे सिस्टम को। रिफ्रेश मारने के बाद हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे विंडोज़ और यहाँ पर टाइप कर देंगे दिस पीसी. सो सबसे पहले दोस्तों ध्यान में रखना कि आपको अपने सिस्टम के साथ पेन ड्राइव कनेक्ट रखना है और यहाँ पर नोटिफिकेशन आना चाहिए कि आपका जो पेन ड्राइव है वो सिस्टम के साथ कनेक्ट हो चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, हम दिस पीसी को ओपन कर लेंगे।
This PC को ओपन करने के बाद जैसे कि आप देख सकते हो हमारा जो यूएसबी ड्राइव है यहाँ पर आ चुका है। तो सबसे पहले आप देख सकते हो कि हमारा इधर जो यूएसबी पेन ड्राइव है वो उसमें जो स्टोरेज फाइल्स वो भरी हुई है। मीन्स जो सिस्टम जो पेन ड्राइव है वो अभी भी कौन से तो भी स्टोरेज फाइल की वजह से यूज़ में लिया हुआ है। तो सबसे पहले हम इसको फॉर्मेट कर लेंगे। तो दोस्तों प्लीज़ ध्यान में रखना कि फॉर्मेट करना यानी कि अगर आप इसको ram बनाना चाहते हो या इसको आप यूएसबी यूएसबी से सीधा ram बनाना चाहते हो तो आपको ध्यान में रखना कि आपको उस पेन ड्राइव को फॉर्मेट करके ही यूज़ में लेना होगा, नहीं तो आपका जो ram है वो आप पेन ड्राइव को ram नहीं बना सकते। तो सबसे पहले फॉर्मेट कर लेना, फिर उसके बाद जो आगे की स्टेप्स मैं आपको बताऊंगा उसको फॉलो कर लेना। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो को आखिर तक देखिए क्योंकि मैं लास्ट में बताने वाला हूँ कि इससे कुछ हमारे कंप्यूटर को कुछ इशू होता है या नहीं। तो सबसे पहले आप, अगर आपके जो पेन ड्राइव है उसमें अगर फुल होगा, अगर उसमें आपके कौन सी तो भी पर्सनल फाइल्स होंगे तो प्लीज़ पहले आप उसको फॉर्मेट कर लीजिए। सो हमें यहाँ पर सिलेक्ट करना है फैट थर्टी टू डिफ़ॉल्ट। तो अभी मैं यहाँ पर स्टार्ट कर दूंगा फॉर्मेटिंग। सो तो हम वेट कर लेते हैं इसके फॉर्मेटिंग होने का, और फिर फॉर्मेटिंग होने के बाद को ram बना देंगे, सीधा पेन ड्राइव से सीधा हम इसको ram बना देंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हो इधर आ चुका है फॉर्मेट कंप्लीट। तो सिंपली हम यहाँ पर कर देंगे ओके पर क्लिक। ओके पर क्लिक करने के बाद हम कर देंगे यहाँ पर क्लोज। क्लोज करने के बाद जैसे कि आप देख सकते हो हमारी जो पेन ड्राइव थी वो पूरी खाली हो चुकी है, पूरी अभी जो पेन ड्राइव पूरी फ्री हो चुकी है स्टोरेज के साथ। तो अभी जैसे कि आप देख सकते हैं अभी इस पर आपको क्या करना है, सिंपली हम इस पर क्लिक कर देंगे राइट क्लिक। राइट क्लिक करने के बाद हम जाएंगे नीचे प्रॉपर्टीज़ में। तो प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद आपको जाना है, जैसे कि आप देख सकते हो एक रेडी बूस्ट नाम से एक आइकन आ रहा है, हम इस पर क्लिक कर देंगे। सो तो हम वेट कर लेते हैं, please wait while ready boost information is generating. तो रेडी बूस्ट का जो ऑप्शन है वो हमारे पास आ चुका है। सो दोस्तों यू जैसे कि आप देख सकते हो do not use this, this device. So यहाँ पर यहाँ से हम कर देंगे यूज दिस डिवाइस पर क्लिक कर देना। अगर आपके पास कौन सा भी इधर ऑप्शन सिलेक्टेड होगा do not use this device या dedicated this device to ready boost, तो हम इधर क्या करेंगे, हम इधर क्लिक कर देंगे यूज दिस डिवाइस. या अगर आपका जो पेन ड्राइव है आपने कनेक्ट कर लिया तो आप इसके ऊपर क्लिक कर सकते हो, या नहीं तो आप इस पर भी क्लिक कर सकते हो dedicate this device to ready boost. यानी कि आपका जो पेन ड्राइव है वो बहुत अगर आपका जो पेन ड्राइव आपको थर्टी एम बी पी एस या ट्वेंटी एम बी पी एस के ऊपर आपको अगर स्पीड देता होगा ट्रांसफ़र और कॉपी और राइट्स की स्पीड में, तो आप इसको dedicated this device to ready boost, यानी कि जो आपका पेन ड्राइव है बहुत फास्ट है और वो रेडी बूस्ट को आराम से हैंडल कर सकता है। तो मेरे जो पेन ड्राइव है मुझे टेन एम बी पी एस के ऊपर उसकी स्पीड देखने को मिल जाती है, तो मैं यहाँ पर क्लिक कर दूंगा dedicated this device to ready boost. अगर आपका जो पेन ड्राइव है वो दस एम बी या बीस एम बी के अंदर आपको स्पीड देता होगा कॉपी और राइट में, तो आप यूज दिस डिवाइस पर क्लिक कर सकते हो। तो नीचे आपने आपको ये समझ गया ऑप्शन क्या बताते हैं, do not use this device, dedicate this device to ready boost, use this device. तो नीचे आप देख सकते हो इधर आ चुका है space to reserve for system speed may be less than actual free space due to file system limits.
तो जैसे कि आप देख सकते हो मेरा जो पेन ड्राइव है वो एट जी बी का और पूरी एट जी बी की पेन ड्राइव वो खाली है। तो ये बोल रहा है कि आप यहाँ पर four zero nine four M B यानी कि चार जी बी तक मैं इसको पेन ड्राइव बना सकता हूँ। Space to reserve for system speed यानी कि आप कितना स्पेस देना चाहते हो अपने सिस्टम को अपने पेन ड्राइव में फाइल अपलोड्स करने के लिए। तो मेरा जो सिस्टम मैंने यहाँ पे फोर जी बी दिया तो सिस्टम क्या करेगा, अपने ram में से फोर जी बी डेटा निकालेगा और पेन पेन ड्राइव में उसको फोर जी बी डेटा डाल देगा। तो आप देख सकते हो इधर ये पूछा गया है कि may be less than actual free space due to file system limits. अगर आपका पेन ड्राइव कम होगा, यानी कि समझ लीजिए इतना तो होता नहीं, पर अगर आपका छः पाँच एम बी का अगर पेन ड्राइव होगा तो आपका जो सिस्टम है और आपके सिस्टम में ram कम है तो आपका जो सिस्टम है वो बहुत स्लो रन करेगा। तो मेरे सिस्टम में एट जी बी की ram है, पर मैं आपको दिखाने के लिए अगर आपके सिस्टम में ram कम है, आपका सिस्टम स्लो चल रहा है, आप कैसे पेन ड्राइव को ram बना सकते हो, तो इसलिए मैंने अपने पेन ड्राइव को ram बनाना सिखा दिया इस वीडियो में। तो मैं यहाँ पर फोर जी बी दे दूंगा क्योंकि जो इधर से जो हमारे पास आता है, जो पहले से हमें जो सिस्टम देता है स्टोरेज, उसे ही सिलेक्टेड रखिए, उसे कभी कम या ज़्यादा मत करिए, तो नहीं तो आपका जो सिस्टम है वो बॉटल नेक हो सकता है, कुछ भी इशू आ सकता है आपके सिस्टम में। तो जो सिस्टम आपको पहले से जो डेटा देता है, यानी पहले से जो आपको बताता है इतना इतना स्टोरेज रखिए, तो प्लीज़ उसी स्टोरेज को रखिए, जिससे कि क्या होगा दोस्तों, जिससे कि आपका जो सिस्टम है वो भी उसमें कुछ भी इशू नहीं आएगा और आपका जो विंडोज़ है वो क्रैश नहीं होगा। तो नीचे आप देख सकते हो Windows recommended reserving four zero nine four M B for optimal performance. तो विंडोज़ बोलता है कि चार जी बी तक आ, आप चार जी बी तक आपको स्टोरेज देने होंगे पेन ड्राइव की और मीन्स अच्छी परफॉर्मेंस मिलने के लिए। तो इस पर हम अभी क्या कर देंगे, इस पर हम अप्लाई पर क्लिक कर देंगे और ओके पर क्लिक कर देंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आपको इसमें कौन सी भी एरर आती है, यानी कि अगर आप पेन ड्राइव बनाना चाहते हो या, और यहाँ पर लिख के आता है your pen drive can be for can be ready for ready boost, तो आपको क्या करना है, आपको जाना है विंडोज़, वहाँ पे सर्च करना है सर्विसेज। सर्विसेज में जाने के बाद आपको जाना है, सर्च करना है उधर सुपर फीच, यानी कि सर्च नहीं करना आपको, सर्विसेज सर्च करने के बाद आपको सुपर फीच ढूंढना है सर्विसेज में। सो अगर आपको सर्विसेज में सुपर फीच मिल गया तो आपको उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको उस पर आप वहाँ पर अगर आपको डिसेबल लिखा होगा, यानी कि अगर आपको यहाँ पे डिसेबल दिख रहा होगा तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और वहाँ से सीधा ऑटोमेटिक पर क्लिक कर देना है। ऑटोमेटिक पर क्लिक करने के बाद अप्लाई और ओके कर देने के बाद फिर आप वापस से आप अगर ये स्टेप फॉलो कर दिस पीसी में जाने के बाद पेन ड्राइव को सिलेक्ट कीजिए प्रॉपर्टीज में और फिर रेडी बूस्ट में जब आ जाएंगे तो आपका जो पेन ड्राइव है वो शो हो जाएगा। सो तो ये अगर आपको कोई भी एरर आती है, क्योंकि बहुत कर केसेस में अगर आप पेन ड्राइव बनाना चाहते हो, अपने पेन ड्राइव को ram बनाना चाहते हो, बहुत केसेस में से इशू आते हैं, एरर्स आते हैं पेन ड्राइव बनाने में। तो मेरे इसमें कुछ इशू नहीं, अगर आपको आता है तो प्लीज़ इस स्टेप्स फॉलो कीजिए। सर्विसेज में जाकर आप सुपर फीच को दुनिया वहाँ पे ऑटोमेटिक कर दीजिए।
तो आपका जो पेन ड्राइव वो शो होने लगेगा। तो आ, आप देख सकते हो इधर हो सेटिंग्स जो है वो अच्छे से हो चुकी है। तो अभी हम यहाँ पर यूज़ दिस डिवाइस पर क्लिक करके अप्लाई कर देंगे और अभी हमारा जो सिस्टम है वो ram में से थोड़ा डेटा पेन ड्राइव में ट्रांसफ़र कर रहा है, जो कि ram को बहुत यूज़ नहीं होता है, जो डेटा बहुत यूज़ नहीं होता है, बहुत नेसेसरी नहीं, वो डेटा अब इसमें चला जाएगा हमारे पेन ड्राइव में। सो यहाँ पर हम ओके पर क्लिक कर देंगे। सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो हमारी जो पेन ड्राइव है वो 3.46 जीबी भर चुकी है। यानी कि आपने देखा होगा कि मैंने उसे चार जीबी तक की स्टोरेज दी थी। मैंने उसको वहाँ पे अपनी तरफ से एक सेटिंग दिया कि फोर जी बी तक तुम मेरे पेन ड्राइव को यूज़ कर सकते हो। और हाँ, जो आधा स्टोरेज होता है तो फोर जी बी का जो अननेसेसरी स्टोरेज निकाल कर पेन ड्राइव में डाल दिया है। तो हमारा जो पेन ड्राइव है वो आठ जी बी से सीधा चार जी बी भर चुका है, यानी कि अभी सिर्फ चार जी बी फ्री है मेरे सिस्टम में। सो गाइस स्टेप से ये फॉलो करके आपकी सिस्टम की स्पीड नहीं बढ़ती, यानी कि अगर आपको सिस्टम में कुछ इशू देखने को मिल जाता है, आपका विंडोज़ लैग होता है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अपने सिस्टम की फ्रीक्वेंसी चेक करनी पड़ेगी। जो फ्रीक्वेंसी आती है आपकी ram की, आपको उसको चेक करना होगा। सो, जब पर्टिकुलर केसेस में क्या होता है दोस्तों, आप अगर हेवी टास्क कर रहे हो तो प्लीज़ इजी ट्रिक को यूज़ कीजिए। ऐसे नहीं कि आप अगर अपने सिस्टम से सिस्टम के साथ इसे कनेक्ट करके रखो 24 फोर आवर्स और आप अपने सिस्टम को कनेक्ट करके रखो और आप, आप इसे यूज़ करो एज अ ram हमेशा के लिए। तो अगर आप ऐसे करोगे तो आपका जो सिस्टम है वो डेड हो सकता है और आपका जो ram है वो भी डेड हो सकता है। सो दोस्तों, मैंने आपको बता दिया कि क्या आपको करना चाहिए, कब ये ट्रिक यूज़ करनी चाहिए। अगर आप कौन से सिस्टम पर अपने हेवी टास्क करते होंगे और आपके ram, आपका जो सीपीयू उसमें ram कम होंगे और आप ram नहीं खरीदना चाहते, तो आप इस ट्रिक को यूज़ कर सकते हैं। Only when you are doing heavy task on your PC. Means अगर आप हेवी टास्क करो तभी इस ट्रिक को यूज़ कीजिए, नहीं तो आपका पेन ड्राइव भी डेड हो सकता है और आपके सीपीयू भी डेड हो सकता है। तो मैंने आपको बता दिया कि इससे क्या इशू होता है और कब ये ट्रिक यूज़ करनी चाहिए। सो, अगर आप हेवी यानी कि आप हेवी टास्क करते हो अपने सिस्टम पे, तब अगर आप ये यूज़ करोगे तो आपका जो सिस्टम है वो भी अच्छे से काम करेगा और आपकी जो पेन ड्राइव है और आपका जो सिस्टम है वो भी कभी डेड नहीं होगा। आपने देखा कि कितना आसान है, आप इस ट्रिक को यूज़ करके अपने पेन ड्राइव को ram बना सकते हो। अपने सिस्टम से निकालना चाहते हो ये सारे स्टेप्स मैंने आपको वीडियो में बताया। अगर आप ये सारे स्टेप्स फॉलो कर कर आप अपने पेन ड्राइव को ram बनाने बना लेते हो, तो अगर आप ये ram इजेक्ट करना चाहते हो, अपने सिस्टम से निकालना चाहते हो, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको सेम वही स्टेप्स फॉलो करने हैं। ram पर क्लिक कर दीजिए, राइट क्लिक करने के बाद प्रॉपर्टीज़, प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद आपको क्लिक करना है रेडी बूस्ट पर। रेडी बूस्ट पर क्लिक करने के बाद आप नीचे देख सकते हो यूज़ दिस डिवाइस पर क्लिक होगा, तो आपको यहाँ से सीधा जाना है do not use this device पर क्लिक कर देंगे। So do not use this device पर क्लिक करने के बाद यही सारे आपको ये जो नंबर पहले आपने दिया था अपने ram को यूज़ करने के लिए चार जी बी स्टोरेज दिया था मैंने, तो इसको ऐसे ही डिफ़ॉल्ट रहना देना है और यहाँ पर क्लिक कर देना है सिंपली। अगर आपने ये सारे स्टेप्स फॉलो कर कर आपने रखा होगा यूज़ दिस डिवाइस, तो आपको सीधा क्लिक कर देना है do not use this device. हम अब इस पर क्लिक करने के बाद ये ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद अप्लाई कर देंगे और फिर अपना सिस्टम जो है वो सारा डेटा पेन ड्राइव से निकाल कर अपने ram में डाल देगा।
तो हम वेट कर लेते हैं इसके ट्रांसफ़र होने का पेन ड्राइव में से सीधा ram में। सो ओके, तो हमारा जो पेन ड्राइव है वो आप देख सकते हैं पूरा खाली हो चुका है, यानी कि अभी जो मेमोरी जो ram का डेटा था उसने वापस ले लिया है पेन ड्राइव में से। अगर आप इजेक्ट करना चाहते हो तो आप सिंपली इस पर राइट क्लिक करके इजेक्ट कर दोगे तो आपका जो पेन ड्राइव है वो सेफली इजेक्ट हो जाएगा। और हाँ दोस्तों, ध्यान में रखना, अगर आप इसको रेडी बूस्ट करते हो और आपका जो ram में का जो सारा डेटा आप पेन ड्राइव में देते हो तो प्लीज़ इसे इजेक्ट मत करना जब ये रेडी बूस्ट में यूज़ होगा। तो अगर आप इजेक्ट करेंगे तो आपका जो सिस्टम है, इसका जो विंडोज़ है वो क्रैश हो जाएगा, आपका सिस्टम काम नहीं करेगा, आपको विंडोज़ जो है री इंस्टॉल करना पड़ेगा। सो इसलिए जब भी आप रेडी बूस्ट करके इसको यूज़ करते होंगे पेन ड्राइव को एज ए ram, तो इसको बिल्कुल भी इजेक्ट मत करना।
तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी आज की वीडियो? वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ऐसी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में।